Hello student, welcome to my channel. Today we will discuss the topic semantic and its different types. यहाँ पे हम सबसे पहले अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कि semantic होता क्या है। Semantic जो होता है किसी भी लैंग्वेज के अंदर हम किसी वर्ड के मीनिंग को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे होते हैं, उसको स्टडी कर रहे होते हैं, उसको semantic कहते हैं। आप कह सकते हैं सिंपल वर्ड्स में कि कोई भी लैंग्वेज है, चाहे इंग्लिश है, उर्दू है, हम उसकी जनरल स्टडी कर रहे होते हैं और हम ये देख रहे होते हैं कि कोई भी सेंटेंस किसी भी लैंग्वेज के अंदर कैसे बिल्डअप होता है और उस वर्ड फॉर एग्जांपल कोई भी वर्ड है, कोई भी सेंटेंस को अगर आप ले लें अपने जहन के अंदर, जैसे he is writing a letter. अब दो चीज़ें हैं, जब हम राइटिंग को वर्ड को अप, अपनी स्टडी के लिए ले रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि जो राइटिंग है, जो हम सुन रहे हैं, किसी प्रोनाउंसिएशन जिसकी राइटिंग है, there are two types of words in English language. One is right, other is write. दोनों के प्रोनाउंसिएशन सेम है लेकिन मीनिंग डिफर कर रहे होते हैं, ठीक है। एक के spelling W R I T E है, दूसरे का है R I G H T. So जब हम स्टडी कर रहे होते हैं किसी भी लैंग्वेज के अंदर तो हम उसके मीनिंग को अंडरस्टैंड कर रहे होते हैं। सम टाइम ऐसा होता है कि स्पेलिंग भी सेम होते हैं दो वर्ड्स के, जैसे बैट है, एक वर्ड है और बैट के टू मीनिंग्स हो सकते हैं। एक बैट के मीनिंग ये है जो एक बर्ड है, ठीक है। दूसरा बैट जो है जो हम बल्ला है उसको कहते हैं। अब जब हम स्टडी कर रहे होते हैं semantic की तो बेसिकली हम इसी तरह वर्ड जो होता है उसके ओरिजिन को भी फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे होते हैं, उसकी जो है प्रोनाउंसिएशन उसको भी देख रहे होते हैं, कहाँ से निकला और उसके मीनिंग क्या है। क्योंकि सम टाइम जो मीनिंग होते हैं वो जो होते हैं सिंबॉलिक मीनिंग होते हैं, सम टाइम Conceptual Meaning होते हैं, सम टाइम उस चीज़ के साथ बहुत सी चीज़ों को एसोसिएट कर दिया जाता है, बहुत से करेक्टरिस्टिक्स को, और उसके मीनिंग को हम ड्राइव करने की कोशिश कर रहे होते हैं। और हम यहाँ ये भी स्टडी कर रहे होते हैं कि किस तरह ओवर टाइम लैंग्वेज के अंदर जो वर्ड्स होते हैं उनके मीनिंग चेंज होते हैं। बाज़ दफ़ा एक वर्ड होता है, फिर दो दो वर्ड्स मिलते हैं, फिर फ्रेज़ बन जाती है, और इसी तरीके से ईडियम्स होते हैं। सम टाइम ये होता है कि ईडियम जैसे आ, कोई भी ईडियम है उसको रीड आउट करें तो डिफरेंट मीनिंग होते हैं, और लेकिन जब हम उसको रीड आउट करते हैं तो उसके जो इंटरनल मीनिंग होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल आप कह सकते हैं कोई भी वर्ड है उसके लिटरल मीनिंग होते हैं और एक कॉनोटेटिव, ऐसे हिडन मीनिंग होते हैं जो कि उसकी स्टडी करने के बाद ही हम ड्राइव करते हैं। जैसे पोइट्री है, उसके अंदर जो पोइट होता है वो डिफरेंट जो है वर्ड्स का इस्तेमाल कर रहा होता है, सिंबॉलिक मीनिंग ले रहा होता है, सम टाइम वो लिटरल मीनिंग को ले रहा होता है। जैसे टेड ह्यूज़ की पोम है दी थॉट फॉक्स, उसके अंदर मीनिंग्स को देख रहा होता है सम टाइम और लिटरल मीनिंग को वो फॉक्स ले रहा होता है, लेकिन जो कॉनोटेटिव या हिडन मीनिंग होते हैं उसके, वो एक अपने राइटिंग स्टाइल एक अपने आइडिया को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा होता है। सो, पोइट्री के अंदर सम टाइम वो प्रोसोना यूज़ कर रहा होता है मेटाफर इस्तेमाल करता है सिमली इस्तेमाल कर रहा है। सो, ये वर्ड ही की स्टडी होती है जो हमें इस काबिल बनाती है हम वर्ड्स के मीनिंग को अंडरस्टैंड कर सकें। और किस तरीके से जो यूज़र है आपका स्पीकर और लिसनर किस तरीके से जो मीनिंग है उसको अंडरस्टैंड करते हैं। इसी तरीके से यहाँ हमने डिफरेंट टाइप्स को डिस्कस करना है। अगर आप इनकी डिफरेंट टाइप्स को देखें, एक Conceptual Meaning है, एक Associative Meaning है, एक Referencial Meaning है, एक Connotative Meaning है। इसको वन बाय वन करके हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले Conceptual Meaning को अंडरस्टैंड करेंगे। कोई भी वर्ड है, फॉर एग्जांपल एक नीडल एक वर्ड है, ठीक है। जब नीडल का वर्ड हमारी ज़हन में आते हैं तो इसकी जो एग्जैक्ट या लिटरल मीनिंग होते हैं वो इसका मतलब होता है कि एक ऐसी शार्प सी स्टील की बनी हुई एक थिन सी पिन होती है जो चुभोती है, ठीक है। इसको हम Conceptual Meaning कि ये जब हम इस वर्ड को रीड आउट करते हैं तो इससे माइंड के अंदर एक कंसेप्ट डेवलप होता है about sharpness, about steel pin और थिन। इसी तरह Associative Meaning को हम सामने रखें तो Associative Meaning वो मीनिंग होते हैं जो कोई भी वर्ड है, ठीक है, उसके साथ अटैच किया जाता है और ये जो अटैचमेंट होती है उसके करेक्टरिस्टिक्स की, उसकी क्वालिटीज़ की, वो पर्टिकुलर मीनिंग आप कह सकते हैं उसकी, उस चीज़ की होती है। कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, तो उसके साथ मुख्तलिफ़ चीज़ों को अटैच कर देना, उसके साथ करेक्टरिस्टिक्स को अटैच कर देना, ठीक है, that are beyond the referential meaning that the people commonly think of in relation to a word और फ्रेज। फॉर एग्जांपल यहीं पे हमने जैसे कि पिछली हमने नीडल की एग्जांपल ली थी, तो नीडल की जब हम एग्जांपल ले, ले रहे थे तो कंसेप्ट हमारा डेवलप होता है थिन, शार्प और एक स्टील की पिन। लेकिन अगर Associative Meaning को अगर अपने ज़हन में डालें तो इसके साथ जो इसके करेक्टरिस्टिक्स होते हैं हमेशा हमारे ज़हन में आते हैं। अच्छा, वो जो सिरिंज होती है वो एक तकलीफ़ देह चीज़ होती है, पेन क्रिएट करती है, इलनेस की सूरत में इंजेक्शन आप लगाते हो या फिर आप मेडिसिन ड्रग्स ले रहे होते हो या फिर इसके लगने से आपको ब्लड जो है वो निकलता है। ये सारी चीज़ें या निटिंग के लिए आप इसमें स्वेटर बुनने के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं या थ्रेड के लिए इस्तेमाल की जाती है कपड़े सीने के लिए। ये सारे करेक्टरिस्टिक्स हैं जो स्टील पिन के साथ अटैच्ड हैं। इसी तरह जो थर्ड वन है वो Referencial Meaning है, जिसको डी Denotative Meaning भी कहा जाता है। Referencial Meaning का मतलब ये होता है कि literal exact meaning of a word and the object refer to, किसी भी ऑब्जेक्ट को सामने रख के, ठीक है, उसकी तरफ रेफरेंस दिया जा रहा होता है। Referential is the primary meaning होता है, ठीक है। कॉनोटेटिव होता है वो सेकेंडरी होता है, जो हमेशा जो पहला आ, किसी भी वर्ड को पढ़ने के बाद, जैसे मैंने टेड ह्यूज़ की पोम दी थॉट फॉक्स की एग्जांपल दी है, दी थॉट फॉक्स पहला जो आपके जहन में Referencial Meaning आ रहा होता है कि फॉक्स के बारे में बात डिस्कशन कर रही है। लेकिन जो सेकंड है Connotative Meaning जो होगा उसका थॉट दी थॉट फॉक्स के अंदर जो टेड ह्यूज़ की पोम है उसमें वो डिस्कस कर रहा होता है अपने आइडिया को, क्रिएशन ऑफ पोम के बारे में वो डिस्कस कर रहा होता है। छुपा हुआ हिडन आइडिया ये होता है और जो कि सेकेंडरी आइडिया होता है। अब यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है जैसे कि the family sat together in front of a warm fire. अब यहाँ वार्म है, वार्म का जो वर्ड है अगर इसकी आप स्टडी करें, इसकी रिसर्च करें तो आपके जहन में एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये आएगी कि ऐसी चीज़ जो हॉट है, गर्म है और एक्चुअल जो है टेम्परेचर को रिप्रेजेंट कर रही होती है। सो Referencial Meaning या Denotative Meaning जो होते हैं ऐसे मीनिंग होते हैं जो एग्जैक्ट या लेटरल या प्राइमरी मीनिंग होते हैं किसी भी वर्ड के। ये जो हैं कुछ मीनिंग के लिहाज से टाइप्स हैं। I hope you understand this lecture. Thank you very much.